जैन साथी, आप सभी का स्वागत है Seibei Classes में। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Class 10th के साइंस का Objective Question। ये चैप्टर नंबर 2 हो जाएगा, ठीक है। अम्ल, क्षारक एवं लवण चैप्टर से हम लोग देखने वाले हैं। इस चैप्टर में जितने भी Objective Question बनते हैं वो सारे Objective Question को इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए देखते हैं कि क्या है पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन दिया गया है, धातु के ऑक्साइड होते हैं अम्ल, क्षारक, लवण या फिर कोई नहीं। तो धातु के ऑक्साइड जो होते हैं वो क्षारक होते हैं और और अधातु के ऑक्साइड क्या होते हैं? अधातु के ऑक्साइड अम्ल होते हैं। तो यहाँ पे धातु पूछा गया है इसलिए ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन अम्ल है? ये तो अम्ल नहीं है, ये भी अम्ल नहीं है, ये भी अम्ल नहीं है। एच सी एल जो है अम्ल है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन क्षारक है? तो धातु के ऑक्साइड क्षारक होते हैं, तो यहाँ पे जेड एन धातु है और ऑक्साइड इसका है जेड एन का, तो ये क्षारक हो गया, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उदासीन विलयन का पीएच मान होता है। उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है? 7 होता है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जल में घुलनशील क्षारक कहलाते हैं। तो जल में घुलनशील क्षारक क्षार कहलाते हैं, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिल्वर क्लोराइड जिसका सूत्र होता है AgCl का रंग क्या है? तो सिल्वर क्लोराइड का जो रंग होता है वह श्वेत होता है, यानी सफेद रंग का होता है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सबसे अधिक अम्लीय है? जिसका पीएच मान सबसे कम होता है वो सबसे अधिक अम्लीय होता है। तो यहाँ पे आप देखोगे ऑप्शन ए में पीएच मान 1 है, यानी सबसे ज्यादा अम्लीय ए है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन लवण है? तो लवण के लिए क्या होता है? धातु और अधातु होता है, जैसे यहाँ पे Na और Cl, तो ये लवण हो गया, NaCl sodium chloride. अगला क्वेश्चन है, सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र होता है। तो सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र क्या होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र होता है H two S O four, option B सही हो जाएगा। H two S O four जो है सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र होता है। अगला क्वेश्चन है, सोडियम कार्बोनेट का अनुसूत्र है। तो सोडियम कार्बोनेट का अनुसूत्र क्या होता है? N A two C O three, sodium carbonate, option A सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आयनिक यौगिक है? तो आयनिक यौगिक में क्या होता है, एक धातु होता है और एक अधातु होता है। तो यहाँ पे देखोगे सी ए एक धातु है और सी एल टू एक अधातु है, तो ये दोनों मिल के आयनिक यौगिक बनाता है, C A C L two, option C सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एन ए ओ एच है, एन ए ओ एच क्या है? एक क्षारक है या फिर क्षार। तो क्षार उसे कहते हैं जो जल में घुल जाता है, तो एन ए ओ एच जल में घुल जाता है, इसलिए यह एक क्षार है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फेरस सल्फेट क्रिस्टल का रंग होता है, तो फेरस सल्फेट के क्रिस्टल का रंग कैसा होता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, हरा होता है। अगला क्वेश्चन है, जल का पीएच होता है, तो जल का पीएच जो होता है वो सात होता है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक अम्ल है? कौन एक अम्ल है? तो यहाँ पे आप देखोगे ऑप्शन सी में एच सी एल जो है एक अम्ल है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। अगला क्वेश्चन है, एक विलयन नीले लिटमस को लाल करता है, लाल कर रहा है, ठीक है, तो विलयन का पीएच, पीएच मान निम्नांकित में क्या होगा? तो जो लाल करता है, नीले लिटमस को लाल करता है, यानी वो अम्ल है, नीले से लाल करता है तो अम्ल है, तो अम्ल का पीएच मान क्या होता है? सात से कम होता है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि सात से कम जो है ऑप्शन डी में है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक्वा रेजिया मिश्रण में एच सी एल एवं एच एन ओ, यहाँ पे थ्री होना चाहिए, एच एन ओ थ्री का अनुपात होता है, तो एच सी एल का जो अनुपात होता है वो तीन होता है और एच एन ओ थ्री का जो अनुपात होता है एक होता है, यानी ऑप्शन ए सही हो जाएगा, तीन अनुपात एक। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है? तो क्षारक विलयन का मान सात से अधिक होता है, तो यहाँ पे आप देखोगे सात से अधिक ऑप्शन डी में है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, इसका पीएच संभवतः क्या होगा? जब लाल से नीला करेगा, लाल से नीला तो क्षारक होगा, जब नीला से लाल, जब नीला से लाल करेगा तो अम्ल। लाल से नीला कर रहा है यानी क्षारक है, तो क्षारक का क्या होता है? सात से अधिक होता है पीएच मान, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नीला थोथा यानी तूतिया का रासायनिक सूत्र क्या है? तो नीला थोथा का जो रासायनिक सूत्र होता है C U S O four into five H two O होता है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सही है? ये ऑप्शन दिया गया है, इसमें से आपको बताना है कौन सही है। तो जब आप ऑप्शन बी देखोगे N A two C O three into दस एच टू ओ, ये ऑप्शन सही है, धोवन सोडा का ये सूत्र है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र होता है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, C A S O four into half H two O, option C सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है। तो बेकिंग सोडा को सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट कहा जाता है। तो यहाँ पे आप देखोगे ऑप्शन ए में सोडियम, हाइड्रोजन और कार्बोनेट है, यानी ऑप्शन ए सही हो जाएगा बिल्कुल। अगला क्वेश्चन है, अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन होगा। तो अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन कैसा होगा? अम्लीय होगा, क्षारकीय होगा, उदासीन होगा या फिर कोई नहीं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अम्लीय होगा। अगला क्वेश्चन है, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? तो संगमरमर का रासायनिक सूत्र जो होता है सी ए सी ओ थ्री होता है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन विजातीय यौगिक है? तो कौन विजातीय यौगिक, मतलब इसमें ऑप्शन में से कौन सा ऐसा यौगिक है, इसमें से तीन ठो जो है एक जात का है, लेकिन एक ऐसा यौगिक है जो अलग जात का है। तो आप यहाँ पे देखोगे चूना पत्थर और खड़िया और संगमरमर, ये तीनों एक जात का है, लेकिन प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वो अलग जात का है, यानी ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हमारा शरीर पीएच के कितने परास के बीच कार्य करता है? तो हमारा शरीर जो है सात से सात पॉइंट आठ पीएच परास के बीच कार्य करता है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लिटमस विलयन बैंगनी रंजक होता है जो निम्न किससे निकाला जाता है? ये ऑप्शन जो है, ये ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन है जिससे लिटमस विलयन निकाला जाता है? तो यहाँ पे आप ऑप्शन ए देखोगे लाइकेन है, तो लाइकेन से ही निकाला जाता है लिटमस विलयन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन दुर्बल अम्ल है? तो कौन दुर्बल अम्ल है? यहाँ पे आप देखोगे एच सी एल ये भी प्रबल अम्ल है, एच एन ओ थ्री ये भी प्रबल अम्ल है, H two S O four ये भी प्रबल अम्ल है, लेकिन ऑप्शन डी जो है H C H three C double O H ये दुर्बल अम्ल है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या है? तो साधारण नमक का रासायनिक सूत्र होता है एन ए सी एल, तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है एन ए सी एल है, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, बैटरिक अम्ल है, तो बैटरी अम्ल क्या होता है? तो बैटरी अम्ल जो है H two S O four होता है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा बैटरी अम्ल में। अगला क्वेश्चन है, इमली में कौन सा अम्ल होता है? तो इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? इमली में टार्ट्रिक अम्ल पाया जाता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? भस्म किसे कहते हैं? भस्म क्षारक को ही भस्म कहते हैं। तो जो क्षारक या फिर जो भस्म जल में घुल जाते हैं उसे क्या कहते हैं? क्षार कहते हैं। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं तक समाप्त होता है। कल के वीडियो में हम लोग देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर के OBJECTIVE Questions को, ठीक है।